नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चांदनी और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया। इन दिनों bhojpuri industry में तमाम तरह की खबरें गूंजती रहती हैं और साथ ही साथ कई सारी ऐसी खबरें वायरल होती हैं जो कि bhojpuri industry से, bhojpuri industry के सुपरस्टार से जुड़ी हुई होती हैं और लोग उन्हें देखना और सुनना ज़्यादा पसंद करते हैं। बता दें आपको कि लोग bhojpuri industry के सुपरस्टार्स यानी कि पवन, खेसारी और निरहुआ और भी तमाम तरह के स्टार्स, उन सभी की, उन सभी से जुड़ी तमाम तरह की खबरें जिस तरह भी पेश की जाती हैं उनका नाम देखकर ही उन पर क्लिक करते हैं और क्लिक करके उस पूरी खबर को सुनते हैं। लेकिन कई बार ये होता है कि उनके नाम पर कोई और खबर चला दी जाती है और इसकी वजह से लोग थोड़े से गुमराह होते हैं, लोग थोड़े से परेशान होते हैं क्योंकि उन्हें थोड़ी जानकारियां कम मिलती हैं। बता दें आपको कि इन दिनों bhojpuri industry में लोग सुपरस्टार्स और भोजपुरी के स्टार्स के इस कदर दीवाने हैं कि सिर्फ उनका नाम देखकर ही वो किसी भी खबर को देखना पसंद करते हैं। तो वहीं बता दें कि इस बात का फायदा उठाते हुए, लोगों के दीवानेपन का फायदा उठाते हुए कई जगह कुछ ऐसी खबरें पेश की जाती हैं जिन जो कि पूरी तरह झूठ तो नहीं कही जा सकती, लेकिन कहीं ना कहीं उसके पीछे की सच्चाई कुछ और होती है, वो खबर कुछ और होती है और पेश किसी और तरीके से की जाती है। हालांकि कोई भी एक्सेप्ट नहीं करता कि वो गलत बता रहे हैं, लेकिन बता दें आपको कि कई सारी ऐसी खबरें होती हैं जो कि बड़ा दावा ठोक कर उसे पेश किया जाता है, लेकिन उस खबर में कोई जान नहीं होती, बिना बात की, बिना सिर पैर की खबरें होती हैं। लेकिन बता दें आपको कि इस खास प्रोग्राम वायरल सच में हम आपके सामने वही सारी खबरें लेकर आते हैं जो कि इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही हैं। लोग देख रहे हैं, समझ रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन उन्हें कुछ समझ ही नहीं आ रहा, कुछ मिल ही नहीं रहा उस खबर में। उन सारी खबरों के पीछे की सच्चाई क्या होती है वो हम इस खास प्रोग्राम में आपको बताते हैं। बता दें आपको कि इन दिनों bhojpuri industry में तमाम तरह की फिल्में बनाई जाती हैं, फिल्मों से जुड़ी कई तरह की खबरें आती हैं। कई बार ऐसा होता है कि फोटोज फिल्म के सेट से अगर वायरल होती हैं तो उनको लेकर ये खबर बना दी जाती है कि वो कोई गाना शूट हो रहा है। तो कई बार ऐसा होता है कि एक्टर एक्ट्रेस एक्टिंग कर रहे होते हैं तो वहीं कई लोग खबरें उनके लिंकअप की फैला देते हैं। तो कई बार ऐसा होता है कि एल्बम कोई रिलीज ही नहीं हुआ होता और यहाँ तहलका मच जाता है कि कोई एल्बम रिलीज हुआ है और लोग उसे देखने के लिए परेशान हो जाते हैं। ऐसी तमाम तरह की खबरें होती हैं जो कि पूरी तरह झूठ नहीं होती, भले ही वो एल्बम थोड़े लेट रिलीज होते हैं। उसमें कई बार ऐसा होता है कि न्यूज़ चैनल्स की भी गलती नहीं होती क्योंकि उन्हें खबर जो मिलती है वो वही पेश करते हैं, लेकिन जो खबरें आती हैं उनमें कहीं ना कहीं थोड़ी सी खामियां होती हैं, जिस वजह से ये वायरल खबरें चलती हैं और इसमें कहीं ना कहीं सच्चाई थोड़ी सी अलग होती है। तो दोस्तों, आज इस खास प्रोग्राम में हम नज़र डालते हैं उस कुछ खास खबर पर जो कि इन दिनों काफ़ी वायरल हो रही हैं और लोग उसे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन थोड़ी सी निराशा उन्हें ज़रूर हो रही है। तो चलिए फटाफट नज़र डालते हैं उस खास खबर पर जो कि इन दिनों काफ़ी वायरल हो रही है, पर उसके पीछे की सच्चाई थोड़ी सी अलग है।
इन दिनों bhojpuri industry में कई तरह के एल्बम और गाने सुनने को मिल रहे हैं और साथ ही साथ जब साल 2018 जाने को है और 2019 आने को है तो ऐसे में तमाम तरह के एल्बम और तमाम तरह के गाने भी सामने आ रहे हैं। बता दें आपको कि इन दिनों इस मामले में सुपरस्टार्स यानी खेसारी लाल यादव, पवन सिंह, दिनेश लाल यादव, निरहुआ और साथ ही साथ अरविंद अकेला कल्लू जैसे तमाम सिंगर और एक्टर भी पीछे नहीं हैं और इन दिनों इनके भी तमाम तरह के एल्बम सामने आ रहे हैं। लेकिन खबरें कुछ और भी हैं। बता दें आपको कि कई सारे छुटमुटिये सिंगर्स खेसारी लाल यादव की और सुपरस्टार्स की फ़ोटो लगाकर अपने न्यू ईयर के गानों को हिट कराने की कोशिश कर रहे हैं। और बता दें आपको कि लोग इनके इन झांसे में भी आ जाते हैं और इस गाने को सुनते भी हैं, लेकिन सुनने के बाद सिर्फ गुस्सा ही आता है क्योंकि वो इन स्टार्स का गाया हुआ गाना नहीं होता है। बता दें आपको कि दिवाली हो या फिर छठ पूजा या फिर न्यू ईयर हो, ऐसे टाइम पर इस तरह के तमाम तरह के छलावे सामने आते हैं जो कि सुपरस्टार्स की फ़ोटो लगाकर और उसे उनका गाना बताकर उसे हिट कराया जाता है और लोग सुनते भी हैं और वो गाने हिट भी होते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं इससे जो हमारे स्टार्स हैं, सुपरस्टार्स हैं, उनकी बदनामी भी होती है क्योंकि कई बार उन गानों में कुछ खामियां होती हैं। हालांकि ये गाने सुनना गलत नहीं है, लेकिन अगर इस तरह से अगर कोई करता है तो कहीं ना कहीं ये बात गलत है और कई लोग ऐसा कर रहे हैं अपने गानों को हिट कराने के लिए, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि खेसारी लाल यादव और पवन सिंह जैसे तमाम सुपरस्टार्स अपने गायकी के लिए भी जाने जाते हैं और उनके गाने भी लोगों को काफ़ी पसंद आते हैं। तो ऐसे में लोग इस बात का फ़ायदा उठाते हैं और posters पर इनकी फ़ोटोज़ लगाकर अपने गाने को हिट कराने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे सब छलावों से सावधान रहने की ज़रूरत है।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि ये थी कुछ ऐसी खास खबर जो कि इन दिनों काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है। लोग उसे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन उन्हें समझ कुछ नहीं आ रहा और उसके पीछे की सच्चाई कुछ और थी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, लेकिन अगली बार फिर मुलाकात होगी किसी ऐसी ही खास खबर के साथ जो कि इन दिनों काफ़ी वायरल हो रही है। लोग उसे देख रहे हैं, सुन रहे हैं और समझ रहे हैं, लेकिन उनके पीछे की सच्चाई कुछ और होती है। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया।